ये किताब सभी लोग पढ़े दोसो बासट से ज़्यादा को मुझे भी पहले उत्सुकता थी कि को मुझे चल रहा है तो मैं गया दो कॉमुनिटी रिडियो उसको मैंने भेट की और मैंने वहां उनके कारिकम कैसे बन रहे है कैसे कर रहे है अभी में इने पूछा तो कोई 12 गंटे चला रहा है कोई 10 गंटे चला रहा है एक ने तो कहा वो 24 गंटे चलाते है उनको सब को बहुत बहुत बधाई जिनको पुरसकार मिले उनको भी विशेश बधाई और जो बाकी लोगों को आज नहीं मिले उनको कल मिले इसके लिए उनको शुब काम ना है क्योंकि वो प्रयास करे अपने तरीके से Community Radio क्या है एक transmitter के साथ 15-20 लाख रुपे के investment में और उसमें भी सरकार मदद करती है अक्षरशाद 2-3 rooms में ये काम शुरू करते है और 15 किलो मिटर के radius में बहुत सारे गाओ होते है और वहां तक उनकी आवाज पहुंचती है entertainment भी होती है, प्रबोधन भी होता है स्थानिय कलाकरों को प्रोच्छान मिलता है वो अपनी बात पहुंचा सकते है, उनको एक मंच मिलता है और अखिर जागरुट समाज कम होता है जब वहां खेती के बारे में, व्यापार के बारे में, कौशल के बारे में जब जिवन के बाकी प्रश्नों के बारे में, करियर के बारे में जहां mark relation मिलने का और एक केंदर बन गया तो ये Community Radio बहुत ही काम करता है मुख्यता अनेक कुरुशी विज्ञान केंद्रों में ये है और उसके साथ साथ अनेक स्वयम से भी सांस्ता ट्रस्ट और और अर्गनाइशन्स भी इसको चलाते है और इसलिए ये एक बहुत अच्छा मीडियम है मैं तो चाहूंगा कि अभी 260 है जल्दी ये 500 Community Radio हो इसके लिए हम सारा प्रयास करेंगे क्योंकि आनन्द आता है जब लोग इस तरह से इतनी प्रतिभाए काम करती है एक दिशा में तो एक दिशा में काम करने का इसमें बहुत आउसर है कि नया मंच है सब के लिए और ये FM होता है मुझे कभी कभी इर्शा होती है कि मेरे आकाश्वानी के सभी केंद्रे FM नहीं है लेकिन आप सभी FM है तो आपका सिगनल बहुत अच्छी तरीके से 15 किलोमेटर के रेडियस में पहुंचता है ये बहुत मैतोपूर्ण है और इसलिए हम आकाश्वानी के सभी केंद्रों का भी जल्दी FM और एम दोनों मिडियम वेव और FM दोनों हो ताकि वो सब जगह दिक्कते दूर करके पहुंच जाए क्योंकि रेडियो जितना ताकत किसमे भी नहीं रेडियो रेडियो जितनी विश्वस देता किसकी भी नहीं और मुझे याद है प्रधान मंत्री जी को जब हम पहली दफ़ा मंत्री पहली बार बनने के बाद चौदा में मिले थे तब उन्होंने रेडियो की विश्वस नियता और रेडियो का उपयोग कैसे सब जगह होता है और हमें कैसे बढ़ाना चाहिए ये कहा और तभी उनके मन में पका था तो मन की बात शुरू हो गई आज देश की बात वो बन गई है वो दिल की बात बन गई है ये रेडियो का सफलता है रेडियो कहां तक पहुंचता है इसका ये उधारन है मैं खेतों में मैं बहुत सारा प्रवास करता हूं तो दोपर के समय खेत में खा रहे है किसान तो वो भी रेडियो सुन रहे है जो भी आभी तो मोबाइल में रेडियो है अभी तो सब जगह रेडियो है तो रेडियो सुनाई देता है और इसका उपयोग है अभी हमने हमारी चर्चा हुई एक नई टेकनोलाजी है डिजिटल जिससे की डिजिटल टेकनोलाजी से आज जो रेडियो के केंदरा है सेंटर्स है आकाश्वाणी केंदरा है उसमें चार गुना वृद्धि हो सकती है उसके बारे में भी हम नीतिकत फैसला जल्दी लेंगे कि भई कि 2024-2025 कुछ भी एक तारीक तैय होगी उसके उसके साथ उसी वर्ष से यह नई पॉलिसी होगी तो और ज्यादा विस्तर होगा क्योंकि मैं मानता हूँ लोगों को लगता क्या है सुनने का अच्छा बोलने का जितना आउसर मिले वो भारती आदमी हमेशा तैयार है जब एडिसन ने फोन निकाला पहला टेलीफोन तो वह अमेरिकन अध्यक्ष को दिखाने के लिए ले गए और उन्होंने कहा कि इस फोन के माध्यम से हम कही भी बात कर सकेंगे दूसरे श तो अमेरिकन अध्यक्ष ने उनको पूछा कि भाई साब लेकिन बोलने के लिए पैसे कौन देंगे आज पूरी दुनिया दे रही है भारत सबसे ज़्यादा दे रहा है यह ज़्यादा समय बोलते हैं हम टेलीफोन पर मोबाइल पर मोबाइल गरगर का और हर एक के पास मोबाइल ऐसी आवस्ता आ गई और सबसे सस्ते रेट है इसलिए सबसे ज़्यादा भी बोलते हैं तो यह टाकत होती है कौमिनिकेशन की जरुरत होती है लोगों को मन में सारा पड़ा रहे और किसी से कुछ नो बोलो सबसे बड़ा सजा क्या होती है किसी से संपर्क नो हो कि इसे से बात न कर सकते हो और आपके पास कौमिनिकेशन का कोई साधन नो हो यह सबसे बड़ी सजा हो सकती है और इसलिए कौमुनिकेशन का एक बहुत महतोपूर्णा उजार कौमुनिटी रेडियो यह आज इनको सब को पुरसकार दिये 2 दिन आपने सम्मिलन किये है ौर 2 में आपको भी बोलने का आउसर मिला हमारे आधिकारियों के भाषन नहीं हुए और आपके बहुत अच्छे सुझाव आए है आँ भाषन ही हुए तो अभी नेक सेशन आप बोलते ही रहों कि यह नहीं क्योंकि मैं हमेशा केता हूँ हमारे आधिकारियों को पब्लीक ली कि करेंगे वर्क्शॉप करेंगे तो आधा समय हमारा आधा समय जो आये है उनका और उनको वो मिलना चाहिए यह हमारी हमेशा भूमिका रही है एक तरफा वो संवाद नहीं होता तो संवाद होना चाहिए और इसलिए लेकिन मुझे बहुत सारे लोगों की बात्चीत जो बहुत अच्छे अच्छे सुझावाए और उसको भी हम विचार करके और अच्छा क्या कर सकते हैं यह करेंगे कॉमुनिटी रेडियो लोग तंत्र में एक महतो पूर्ण भूमिका निभाता है और उसको आगे बढ़ाएंगे और सभी अच्छे उपक्रम और अच्छे संस् पूलर है आप भी कहां मिलते हो इस निमितर से मिले हो तो आपस में भी आपने चर्चा की होगी और यह कंपेडियम है इसमें भी सारी जानकारी है एक दूसरे की जानकारी लेके उनका अध्यन करके हमें आगे बढ़ना चाहिए यही मेरा मुल कहना है और इसलिए आज यह हुआ है सात्वा है लेकिन दो साल के बाद हुआ है तो यह एक हमेशा चलेगा हमारा संवात बरकरार रहेगा और आईए स्वागत करेंगे नेक्स टाइम मैं ज्यादा समय आपके साथ रहूँगा इतना क्या सकता हूँ दूसरा हमारे ब्यूरो आउट्रीच के माध्यम से यह जनकनेक्ट सही नियत मजबूत फैसले प्रचार सुचना प्रसारण का ये काम है कि जनता तक सही जानकारी पहुचाना और मोदी सरकार के दूसरे कारेकाल में निरिणयों की गती इतनी तेज है कि उस स्टेज गती में हमें पचास दिन का भी हमने किताब निकाला पहले लोग एक वर्ष का रिपोर्ट देते थे अनेक सरकारे थी जो रिपोर्ट देती नहीं थी उनके रिपोर्ट रोज पेपर में उल्टी आती थी लेकिन वो बदल गया अब हम सबता साल भर में नहीं पहले सव दिन में देया था पहली बार लेकिन इस बार तो पचास दिन में भी दिया पचातर दिन में दिया और बताने जैसा भरपूर काम हुआ है जैसे हमें मालूम है कश्मीर के जनता को विकास का देश के लोगों जैसा समान अधिकार नहीं मिलता था वो विकास का सही अ भी है और मुझे पूरा विश्वास है कि वहां कि लोग उनको अरक्षन नहीं मिल रहा था वह मिले कालाब मिलेगा देश के सभी कानून वहाल आगू होंगे और इसलिए देश की विकास की गती जैसे है उससे भी जादा गती से अब कश्मीर और जम्मू और लड़ाक तीनों प्रांथ दो प्रांथ हो गए और दोनों बहुत अच्छे तरीके से बढ़ेंगे ये मुझे पूरा विश्वास है और इसलिए एक बड़ा निर्ने हुआ एक क्रांतिकरी बजेट आया और बजेट में हमने घोशना की और पूरे देश भरने स्विकार की कि फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी आज दुनिया की हम ग्यारावी अर्थ विवस्ता थे दोहजार चौदा में अभी दोहजार उन्निस में हमारा पाच्वा नंबर है हम तीसरे नंबर पर जाने की मंचा रखते है लो एम इस क्राइम हाइम रखना चाहिए और उसके लिए कैसे रहा तैयार कर रहे है ये भी हमने देखा सव लौक करोड का सड़क बिजली पानी पोर्ट एरपोर्ट जलमार्ग सभी तरीके से अवाजाही के साधन मेडिकल का मेडिकल बिल हो या 35 बिल पास हुए पिछले अनेक सालों में राज्य सभा ये स्पिर ब्रेकर समझा जात था इस बार राज्य सभा भी हाइवे बन गया विदाउट एनी स्पिड ब्रेकर ये हो गया और इसलिए ये इतने बिल पास हुए विधाइका का नाम ही लेजिसलेचर नाम है लेजिसलेचर माने हमारा नाम भी एक तरस से विधायक है अबर जॉब इस तू लेजिसलेट तो इसी माध्यम से आये ट्रिपल तलाकिक मुस्लिम महिलाओं को न्याय देने वाला बिल वो भी आ गया और उसके साथ साथ किसान को 90,000 करोड रुपे की लागत से हर साल 6,000 रुपे मदद के रूप में और ये कंटिनिवर्स आने वाले सालों में मिलता रहेगा ये एक बहुत बड़ा किसान के लिए महतोपूर्ण निर्ने है उसको बाकी सारी योजनाय लागू होई गई है अब उसके लिए पेंशन का भी दरवाजा खुला है 40 करोड अरसंगटित मजदूर है उनके लिए भी पेंशन शुरू हो रहा है और 40 करोड मजदूरों को रोजगार का जो ये होना चाहिए कि उसकी नियूकती का पत्र भी नहीं मिलता था वो भी मिलेगा और उसको नियूंतम वेतन भी मिलेगा ये वेज कोड का बिल भी पास ह हो गया है उसके साथ साथ जो व्यापारी है छोटे 6-7 करोड व्यापारी ऐसे है उनको भी पेंशन की सुविदा दी गई है हमारी देश की सुरक्षा बलो पर हमें नाज है गर्व है उनके लिए बहुत सारे निर्ने जैसे और ओपी का निर्ने पहले ही किया जो 40 साल से पें कियों को चात्रमृति कैसे बढ़ेगी इसका पहला आदेश निर्गमित किया तो यह एक तरस से लगातार लोगों के लिए और लोगों के लिए अच्छे अच्छे भैसले करने वाले यह हुआ है यह भी आपको सब को मिलेगा यह भी जरूर पढ़िए और लेकिन मैं इतना ह कहूंगा कि यह दो लोग आरे कमाज एक साथ हमने किये क्योंकि समय का अभाव होता है अभी में मैं जा रहा हूं दूसरे एक पॉलिटिकल विशे पर प्रेस कांफरेंस करूंगा लेकिन आप सब लोग यहां आए बहुत अच्छे तरह से आपने सभाग दिया है और भी आप के मुद्दे जो होंगे वो भी सुनेंगे और आप कभी भी मुझे मेरे नाम से लिखिए मुझे आया हुआ हर पत्र मैं पढ़ता ही हूं तो इसके लिए कोई मन में आशंका न रख्या और उसका जो भी सग्यान लेना है वो लेते हैं सुधार करते रहना यही अपना काम है आप सब के साथ मैं भी एक कॉमुनिटी रेडियो का आवाज हूं इतना ही कहूंगा बहुत बहुत धन्यों